नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube channel Indian Ayurvedic doctor पर। दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त mks Mahisaini. दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है कि हम फिजियोलॉजी फर्स्ट के कर रहे हैं, चैप्टर नंबर 12 करेंगे आज। 1 से लेकर 11 तक मैं पहले अपलोड कर चुका हूं। अगर आप 1 से 11 तक के वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल की प्ले लिस्ट पर जाइए, वहाँ पे फिजियोलॉजी क्रिया शारीर के नाम से प्ले लिस्ट बना रखी है, तो वहाँ पे सीक्वेंस वाइज 1 से लेकर 11 तक के चैप्टर आपको मिल जाएंगे। आज हम बात करेंगे आहार पाक, जो फिजियोलॉजी फर्स्ट चैप्टर नंबर 12 है। ओके, I hope आपको ये वीडियो पसंद आ रहे होंगे। मैं एक फिजियोलॉजी के एक तरीके से क्रैश कोर्स, क्विक लेक्चर, आप जो भी समझना चाहें वो समझ सकते हैं, क्योंकि इस वीडियो में हम बात करेंगे आहार पाक के बारे में। आहार पाक के कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कौन सा इंपॉर्टेंट श्लोक है, कौन सा आपको याद करना है, क्वेश्चन किस तरीके से आता है, कैसे अटैम्प्ट करना है और किस तरीके से ईजी बनाना है इस आहार पाक को, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। जब भी देखो पिछले चैप्टर में अपन ने आहार भोजन करने की विधि की थी, ठीक है, भोजन करने की विधि, और उससे पहले में अपन ने आहार करने की विधि मतलब भोजन ग्रहण करने की विधि, फिर आहार पाक। देखो मिलते जुलते कॉन्सेप्ट वाले चैप्टर हैं, तो कंफ्यूज नहीं होना कौन से चैप्टर से कौन सा क्वेश्चन आता है, वो सारी मैं बातें आपको बता रहा हूँ। अब ये आहार पाक मतलब जो भी अपन भोजन ग्रहण करते हैं वो पचता कैसे है, किस क्रम में पचता है, उस बारे में बात की गई है। तो इस देखो चैप्टर कौन कौन से टॉपिक हैं, आहार पाक वर्णन, अवस्था पाक, त्रिविध अवस्था पाक, मधुर अम्ल कटु। त्रिविध अवस्था की पार्ट है मधुर अम्ल कटु। फिर गृहिणी पित्त धरकला क्या है, इनका वर्णन है, और विपाक और विपाक के कर्म। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, 2 नंबर के हिसाब से, 5 नंबर के हिसाब से और 15 नंबर के हिसाब से। देखो आहार का एक कॉन्सेप्ट है, मतलब आहार के जितने भी चैप्टर हैं, 3 से 4 चैप्टर हैं, सिलेबस में एक ही पॉइंट में दे रखे होंगे, लेकिन मैंने अलग अलग चैप्टर आपको समझाने के हिसाब से बनाए हुए हैं, ठीक है। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। और 1 से 20 नंबर का, 10 नंबर का, 15 नंबर का क्वेश्चन जो लेंथी क्वेश्चन आता है, एक इन चैप्टरों में से जरूर आता है। तो आगे बढ़ते हैं। आहार पाक अध्याय 12। आहार पाक मतलब आहार का पाचन, ये समझ गए आप। पाके पंचनम द्रवाणम स्वरूप से परावर्ती, कोई जरूरत नहीं याद करने की, छोड़ो। मैं आपको वही कोटेशन बताऊंगा जो इंपॉर्टेंट है, वो लाइफ टाइम काम आएगा, ठीक है। वीडियो शुरू करूँ मैं उससे पहले बोलना चाहूँगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए, अपने दोस्त, अपने कॉलेज, अपने फ्रेंड के साथ चैनल को शेयर कीजिए, ठीक है। और डिस्क्रिप्शन में जाके मेरे सोशल मीडिया हैंडल से जुड़ सकते हो, आपको वहाँ पे भी आयुर्वेद से संबंधित बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहती है, ठीक है। पहला है अवस्था पाक, दूसरा है निष्ठा पाक। देखो कोई भी चीज़ हो, एक पत्थर है बड़ा, ठीक है, इसको पहले टुकड़ों में तोड़ोगे, चार टुकड़े किए तो मतलब बड़े बड़े टुकड़ों में तोड़ना, तो वह है स्थूल पाक। अब इन टुकड़े चार टुकड़े हो गए, 1 2 3 4। अब इनको जो बारीक बारीक बिल्कुल छोटे छोटे कणों में तोड़ना बिल्कुल, वो है निष्ठा पाक। समझ में आया? आहार एक है, आहार के दो भाग कर दिए, पहले तो अवस्था पाक किया मतलब चार टुकड़े किए, फिर इसके भी इन टुकड़ों का बारीक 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 जो मतलब शरीर में ऑब्जर्वेशन हो जाए, अपन बोलते हैं ना मॉडर्न में कि भाई अवशोषण हो जाए, उस हिसाब से। तो पहला है अवस्था पाक, दूसरा है निष्ठा पाक। अवस्था पाक को ही स्थूल पाक बोलते हैं। अब इसकी तीन प्रोसेस हैं, मधुर, अम्ल, कटु, मतलब तीन अवस्थाएं हैं। निष्ठा पाक की दो हैं, भूताग्नि से पाचन और धातुअग्नि से पाचन। कॉन्सेप्टेबल है, समझो इस बात को। अब बात करते हैं पहली वाले की, अवस्था पाक की। ये तो आपने भेद बता दिया कि भाई ऐसे ऐसे प्रोसेस होता है। पहला एक पत्थर था, उसको तीनों में तोड़ा, ठीक है। अब फिर आ जाके इनको फिर बारीक में तोड़ना, धातु अग्नि और भूताग्नि से। अब आते हैं अवस्था पाक में। देखो तीन कोटेशन यहाँ पे, चरक चिकित्सा, चरक चिकित्सा, चरक चिकित्सा। आपको याद हो जाए तो कर लेना एक कोटेशन कोई सा भी अच्छा सा, नहीं तो कोई जरूरत नहीं है। खाए हुए मतलब भुक्त यानी खाए हुए आहार का पाचन, खाए हुए आहार को आदान करता ग्रहण करने वाली प्राणवायु कोष्ठ आमाशय में जाती है। आपको पता है प्राणवायु अपन स्टडी कर लिए, प्राणवायु ही भोजन को ग्रहण करने में सहायता करती है। आमाशय में स्थित क्लेदक कप, ये भी पता है कि आपको जो क्लेदन कप है वो आमाशय में स्थित होता है, वो क्लेदन करता है। संघात छिन्न छिन्न अलग अलग हो जाता है तथा क्लेदक कप में स्थित स्नेहांश से वह आहार मृदु कोमल हो जाता है। उसके बाद समान वायु से उदर की अग्नि, ये भी आपको पता है कि समान वायु अग्नि को, जठराग्नि को प्रबल कर देती है, क्योंकि अपन ने एक एक कॉन्सेप्ट एक एक बात क्लियर की हुई है पहले चैप्टर में। उचित समय पर सम मात्रा, उचित मात्रा में ग्रहण, मतलब सही समय पर खाए हुए भोजन को पच जाने पर और उचित मात्रा में, जो अपन ने उचित मात्रा में किया है, किए गए उस अन्न को आयु आदि को बढ़ाने के लिए उचित रूप से पकाती है। कि भाई अन्न को जो ग्रहण किया है उसको आयु बढ़ाने के लिए अपन भोजन क्यों करते हैं, क्योंकि जीवित रह सके, आयु बढ़ सके। जिस प्रकार एक पात्र में चूल्हे की अग्नि के ऊपर रखा हुआ जल और चावल को पकाकर बाह्य अग्नि भात ओदन तैयार करती है, उसी प्रकार आमाशय में रहने वाले आहार को आमाशय के आद्य प्रदेश गृहिणी में रहने वाली पाचक अग्नि जठर अग्नि सम्यक रूप से पकाकर रस व मल को उत्पन्न करती है। ये एक एग्जाम्पल दे रहा है कि भाई जिस प्रकार चूल्हे पर अपन चावल चढ़ाते हैं तो नीचे से अग्नि दी जाती है तो वो मतलब भात तैयार होता है। तो अपने जो आमाशय में भोजन स्थित है उसको जो गृहिणी यह जो पाचक अग्नि, जठराग्नि, वो पाचन करने की स्टार्ट शुरू करती है और रस मल को उत्पन्न करती है। दो भाग उत्पन्न करती है, प्रसाद भाग और किट भाग। प्रसाद भाग से रस बनता है, किट भाग से मल बनता है। त्रिविध अवस्था पाक, अब पहले ये प्रोसेस बता दिया अवस्था पाक का, फिर उसके बाद तीन अवस्था पाक थी, मधुर अवस्था पाक, अमल अवस्था पाक, कटु अवस्था पाक। ये आपको याद हो जाने चाहिए क्योंकि मैं इसको इंपॉर्टेंट मानता हूँ, ये बार बार आएंगे आपको। सेकंड ईयर में पीछे नहीं छोड़ेंगे, फर्स्ट ईयर में अष्टांग हृदय में पीछे नहीं छोड़ेंगे, यहाँ पे फिजियोलॉजी में आ गए तो ये आपको याद होनी चाहिए। मधुर, अम्ल, कटु के तीनों श्लोक आपको याद होने चाहिए, ठीक है। अब मधुर अवस्था पाक क्या है, अम्ल क्या है, कटु क्या है, इस यहाँ पे देखो। आमाशय में छह रसों मधुर, अम्ल, लवण, कटु, तिक्त, कषाय में युक्त आहार का पाचन होकर पहले मधुर रस की उत्पत्ति होती है, अर्थात संपूर्ण आहार मधुर रस में परिवर्तित हो जाता है, बदल जाता है। कि पहले वह जितना भी भोजन आया उसको मधुर आहार में परिवर्तित कर दिया, और उस परिवर्तित मधुर आहार रस में फेन से कफ बढ़ जाता है, क्योंकि मधुर आप देखो जब मीठा आता है, मधुर के नाम रस से आता है तो कफ बढ़ता है, तो फेन का मतलब क्या है, झाग। फेन, आहार रस में जो फेन उत्पन्न होता है उसमें श्लेष्मा बढ़ जाता है, ये इंपॉर्टेंट लाइन है। उस परिवर्तित मधुर आहार रस में फेन से कफ श्लेष्मा बढ़ जाता है, इंपॉर्टेंट लाइन हो गई। अब आता है अम्ल। वह पचित आहार के आगे की ओर बढ़ते हुए पक्वावस्था में प्राप्त होकर, जब मतलब मधुर अवस्था में बन गया, अब तो आगे थोड़ा सा और पचा, थोड़ी और जठराग्नि क्रिया हुई उस पर, तो बढ़ते हुए पक्वाशय को प्राप्त हो गया, मतलब पूरी तरह से पचित होकर अम्ल पाक को हो जाता है। इसकी प्रतिक्रिया अम्ल रस में बदल परिवर्तित होना जाती है, इस अम्ल रस में पित्त की वृद्धि हो जाती है। तो मतलब अग्नि पित्त की वृद्धि हुई, अम्ल अवस्था में पित्त की वृद्धि हुई, ये इंपॉर्टेंट है। फिर है कटु, वह हार वायु द्वारा क्रमशः पक्वाशय में, मतलब देखो आमाशय में तो हुआ कफ की वृद्धि क्योंकि मधुर रस में, जब ये जाठराग्नि में जाता है मतलब छोटी आंत में जाता है तो पित्त की वृद्धि होती है, क्योंकि पित्त का मतलब क्या है, अग्नि, जाठराग्नि प्रबल हो गई, ठीक है। अब यहाँ पूर्ण तरीके से परिवर्तित हो गया, मतलब अम्ल अवस्था में हो गया। जो भी मतलब अग्नाशय, देखो मॉडर्न से कोरिलेट करो, अग्नाशय से जो रस आते हैं, आम्लीय रस स्राव आते हैं, वो अम्ल में परिवर्तित कर देते हैं। कॉन्सेप्ट यहीं से चुराया इन्होंने, वो बाद में रिसर्च की उन्होंने, ऐसा क्या हुआ वो उनको बताया सिस्टमेटिक और साइंटिफिक तरीके से। फिर आता है कटु अवस्था, वह आहार जब भोजन पूर्ण रूप से पच गया, अब देखो कटु अवस्था में जब आहार पूर्ण रूप से पच गया, पक्वाशय में पहुंचकर अग्नि द्वारा शोणित होकर पिंड रूप में हो जाता है, तो वह कटु रस में परिवर्तित हो जाता है, इसमें वायु की वृद्धि हो जाती है, ठीक है। कोल पूर्ण रूप से पच गया, अग्नि द्वारा शोषित होकर जितने भी उसका लिक्विड पार्ट है, सार भाग था, जितने भी शोषित था उसको अवशोषित कर लिया, और जो पिंड रूप में जो अपन मल निष्कासित करते हैं उस रूप में परिवर्तित हो जाता है।
तब वायु की वृद्धि हो जाती है। तो वायु की वृद्धि होने, अब वायु की वृद्धि हो गई, अब इसको निकालना जरूरी है, तभी तो बोलते हैं मल को निकालना जरूरी है। मल को निकालना नहीं जाएगा तो वायु की जो वृद्धि है ना वो अनुलोमित होती है, ऊपर की ओर घटेगी और वो पूरे दोषों को अपने शरीर को विकृत कर देगी, मतलब दूषित कर देगी और पेन दर्द करेगी। इसलिए मल को निकालना जरूरी है। और देखो कटु अवस्था में वायु की वृद्धि होती है, अम्ल अवस्था में पित्त की वृद्धि होती है और मधुर अवस्था में कफ की वृद्धि होती है। ये आपको याद होने चाहिए। इसकी हिंदी तो रट लेनी चाहिए, अगर श्लोक आपको याद नहीं है 100% वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, 1000% जितना भी आप लगाना चाहो वो लगा लो। क्वेश्चन आता है मधुर अवस्था से आप क्या समझते हो, अम्ल अवस्था पाक से आप क्या समझते हो, कटु अवस्था पाक से क्या समझते हो। पीजी में क्वेश्चन आता है मधुर अवस्था में कब कौन सा दोष बढ़ता है, पित्त अवस्था में कौन सा, अम्ल अवस्था पाक में कौन सा दोष बढ़ता है, त्रिविध अवस्था पाक से आप क्या समझते हैं। 5 नंबर में क्वेश्चन आ गया, आपको ये तीनों श्लोक लिखने पड़ेंगे, तीनों हिंदी लिखनी पड़ेगी, ठीक है। त्रिविध अवस्था पाक आपको 15 नंबर, 10 नंबर, 20 नंबर में भी क्वेश्चन आ सकता है। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये चैप्टर यार, ठीक है। अब आता है ग्रहणी पित्तधरा, रोल ऑफ ग्रहणी एंड पित्तधरा कला, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। जितनी भी कलाएं हैं उनमें से एक ग्रहणी पित्तधरा कला, जहाँ पे भोजन पचता है। कोटेशन याद करना चाहो छोड़ो क्योंकि नहीं हो पाएगा, मैंने आपको 3 बता दिए वो काफ़ी हैं। ग्रहणी का क्रम, मतलब जो छोटी आंत है ड्यूडेनम है ना, उसको पित्तधरा कला बोलते हैं। ग्रहणी, ग्रहणी का नाम पित्तधरा कला पाचक अग्नि का अधिष्ठान है, मतलब जो जठराग्नि है पाचक अग्नि का अधिष्ठान है, क्योंकि भोजन वहीं पचता है संपूर्ण। ग्रहणी अग्नि पाचक अग्नि का आश्रय है, वह खाए उनका ग्रहण करती है, क्योंकि मेन पाचन क्रिया वहीं पे होती है और वहीं ग्रहण होता है, वहीं अवशोषण होता है। अग्नि के बल से अवलंबित तथा पुष्ट पोषित ग्रहणी नाभि के ऊपरी भाग में रहती है, ये भी आपको पता है। खाए हुए अपक बिना पक अन्न को पचाने के लिए धारण करती है, जो अपन भोजन ग्रहण करते हैं उसको पचाने का कार्य करती है। पके हुए अन्न को आगे की ओर धकेल देती है पक्वाशय की ओर। अग्नि की दुर्बलता से वह दूषित हो जाती है तो कच्चे बिना पके अन्न को गुदा द्वार से बाहर निकाल देती है। जब ये दूषित हो गई मतलब मंद हो गई, जब बोलते हैं ना जठराग्नि शांत हो गई, मंद पड़ी है, जल मतलब भोजन पच ही नहीं रहा, तो ये बिना पचे भी भोजन को आगे सरका देती है। पित्तधरा नामक जो छठी कला है, पित्तधरा नामक जो छठी कला है वह पक्वाशय व आमाशय के मध्य। देखो ये पक्वाशय, फिर ये छोटी आंत, ये बड़ी आंत, ठीक है। तो ये बोल रहा है कि आमाशय और पक्वाशय के मध्य कॉन्सेप्ट वही है। देखो कितनी साल पहले, कितने हजारों साल पहले जब कोई एक्सरे मशीन नहीं थी, सब कुछ नहीं था, तो ये ऑटोमेटिक आचार्य ने हजारों साल पहले, 5000 सालों पहले ये बता दिया था अपन को, बिना कुछ ऐसे चीर फाड़ किए हुए। तो आचार्यों के ज्ञान पे कभी शक मत करना, मैं तो ये बोलना चाहूँ जो उन्होंने लिख दिया वो सत्य है, अपनी बेवकूफ़ी है कि उसको सिद्ध नहीं कर पा रहे। पित्तधरा नामक जो छठी कला है पक्वाशय आमाशय के मध्य स्थित है, इसे कला को ग्रहणी कहते हैं और इसी को ड्यूडेनम कहते हैं, इसी को पित्तधरा कला कहते हैं, ठीक है।
अग्नि का स्थान गृहिणी का बल अग्नि है, या अग्नि भी गृहिणी के आश्रित होती है। मतलब गृहिणी में जहाँ भोजन का पाचन होता है, जठराग्नि का स्थान, वो आपस में एक ही बात है वो। अतः अग्नि के दूषित हो जाने पर गृहिणी भी दूषित विकृत हो जाती है। ऑटोमेटिक बात है, चाहे वो कहते हो ना चून बोल दो या आटा बोल दो, बात एक ही है। 250 रुपये बोल दो या 250 रुपये बोल दो, बात एक ही है। तो अलग अलग, जैसे एक ही पौधा होता है उसको अपनी अपनी स्थानीय लोकल लैंग्वेज में अलग अलग नाम से जानते हैं। काम तो उसका एक ही है लेकिन नाम उसका अलग अलग है। तो जो इसको बोलना चाहता है, जिस टर्म में उसको यूज़ करना चाहता है उसको यूज़ करता है। ठीक है। वात आदि प्रत्येक दोषों में या सन्निपात रूप से मिली हुई दोषों ग्रहणी कोई जरूरत नहीं है, छोड़ो इसको ये। लेकिन ये बोल रहा हूँ, आपको बता देता हूँ। आहार को आगे बाहर निकाल देते हैं। यह अन्न कभी पका कभी कच्चा, वेदना के साथ दुर्गंधयुक्त, कभी बंधा हुआ, कभी द्रव में प्रवाहित जल रूप होता है। इस रूप को गृहिणी कहते हैं। ठीक है। वात आदि प्रत्येक दोष से सन्निपात रूप मिलित दोष दूषित हुई गृहिणी, मतलब जब दूषित हो जाती है, अग्नि मंद हो जाती है, तो ऐसे रोग उत्पन्न करती है। तो जो मल निकलता है वो ऐसा निकलता है, दुर्गंधयुक्त, कभी बंधा हुआ, कभी द्रव रूप में। ठीक है। अब आता है विपाक, जो इसको निष्ठापाक, जो दूसरे सूक्ष्म पाक था वो देखो, निष्ठापाक it's the classification, मतलब जो सूक्ष्म पाक था, पहले तो अपन ने जो मोटा मोटा था मधुर अम्ल कटु अवस्था पाक, उसके बाद में था निष्ठा पाक, जिसको अपन सूक्ष्म पाक बोलते हैं, उसी को विपाक बोलते हैं। ठीक है। इनमें से आप एक कोटेशन कोई सा भी याद कर लो जो आपको अच्छा लगे। मैं आपको बोलता हूँ ये अष्टांग हृदय वाला आपको याद होना चाहिए, क्योंकि अष्टांग हृदय में आपने ये स्टडी किया होगा। आहारों के रसों के अनुसार भूत द्रव में पाचक अग्नि, जठराग्नि द्वारा पाचन क्रिया पूर्ण होने पर जो रस के परिवर्तन होकर बदलकर अन्य रस की उत्पत्ति से विपाक कहते हैं। आहार के रसों के अनुसार कटु तिक्त कसाय कटु विपाक, अम्ल रस अम्ल विपाक, मधुर और लवण का मधुर विपाक। ये आपको याद होना चाहिए कौन से रस का कौन सा विपाक बनता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सारणी। भाई कटु तिक्त कसाय का कौन सा विपाक बनता है? कटु विपाक। अम्ल रस का अम्ल विपाक, मधुर लवण का मधुर विपाक। रसों के कार्यों को सदृशी विपाकों के रसों के क्रम होते हैं। ये बोल रहा है रसों के कार्यों के सदृशी, जो इन रसों का कार्य है ना, ये विपाक के रसों का, जो कटु विपाक अम्ल विपाक मधुर, उनका भी सेम कार्य होता है। आप इसको ऐसे समझिए, ठीक है। जठराग्नि होगी ने तो अपना मोटा मोटा काम कर दिया, अब उसके बाद में आती है धातु अग्नि और पंच महाभूत अग्नि, वो कार्य करते हैं विपाक का निर्माण करने का, मतलब सूक्ष्म पाक, जिसको मतलब बारीकी से शरीर अब्जॉर्प्शन कर सके, कुछ बना सके। तो जठराग्नि के बाद में दो अग्नियाँ आती हैं, पंच महाभूत और धात्विक अग्नि, वो सूक्ष्म पाक करती हैं। और ये जो अलग अलग रसों के जो अपने ग्रहण किया उसके हिसाब से करती है। जैसे अगर ये रस वाला सेंगे तो कटु विपाक करेंगी, अम्ल वाला तो अम्ल विपाक, मधुर रस हो तो मधुर विपाक। विपाक के कार्य कोटेशन इंटेलिजेंट स्टूडेंट जो कुछ ज़्यादा करना चाहते हैं, कुछ आगे जाके भविष्य में बढ़िया कुछ करना चाहते हैं, वो याद करो, इंपॉर्टेंट है। नहीं तो जो अपन मीडियम स्टूडेंट है अपने जैसे मेरे जैसे, वो हिंदी याद कीजिए। कटु विपाक वाले द्रव शुक्र का नाश करते हैं, ठीक है। मलमूत्र को बांधते अवरोधक हैं, वात दोष की वृद्धि करने वाले होते हैं। आपको यही पता होगा ना, कटु तिक्त कसाय वात दोष की वृद्धि करते हैं, शुक्रता को नाश करते हैं। अपन शुरू से पढ़ते आ रहे हैं ये बात तो। मलमूत्र को बांधते हैं, अवरोधक हैं, तो कोई बड़ी बात नहीं है, वही बातें होती हैं, कॉन्सेप्टुअली बातें। मधुर विपाक वाले द्रव मलमूत्र को निकालते, कप्र और शुक्र को बढ़ाने वाले, वृद्धि करने वाले। मधुर अम्ल लवण का जब भी अपन सेवन करेंगे तो कफ की वृद्धि होती है, शुक्र की वृद्धि होती है, यह भी आपको पता है। अम्ल विपाक वाले पित्त को बढ़ाते हैं, मलमूत्र को निकालते हैं और शुक्रनाशक होते हैं। खट्टे पदार्थ हमेशा शुक्रनाशक होते हैं, ठीक है। इनमें मधुर विपाक गुरु और कटु अम्ल विपाक लघु होता है, ये याद होने की लाइन है। जो मधुर विपाक है ना वो गुरु होता है, मतलब भारी होता है, वो कटु एवं अम्ल विपाक लघु होता है। ये भी कॉन्सेप्टली बात है, क्योंकि मतलब मधुर विपाक हो रहा किससे बन रहा है, मधुर रस से। मधुर रस ऑटोमेटिकली गुरु है, और कटु तिक्त कसाय क्या बन रहा है, से लघु, क्योंकि वो ऑटोमेटिक लघु हैं। जो भी हार विहार करते हैं वो लघु ही लघु गुण वाले होते हैं। अब देखो आगे क्या बोल रहा है ये, द्रवों में पाक काल में जब पृथ्वी और जल की गुण की अधिकता बलवान होता है तब मधुर रस विपाक होता है। द्रवों में जो भी द्रव मतलब अपन ग्रहण करते हैं उसमें पाक काल में जब पृथ्वी और जल दो महाभूत वाले, क्योंकि सभी द्रव पंच महाभूत में, जब फर्स्ट चैप्टर आपने क्लियर किया था फिजियोलॉजी का, उसमें बताया कि जितने भी द्रव हैं पंच महाभूतों से बने हुए हैं। जिन द्रवों में जो भी अपन ग्रहण कर रहे हैं उसमें पृथ्वी और जल की अधिकता है, वो भारी और स्निग्ध है, उसमें मधुर रस विपाक बनेगा। और जिन द्रवों में पाक काल में तेज वायु आकाश गुण अधिक प्रबल होता है, कटु विपाक होता है। कॉन्सेप्टली है, एक दूसरे से इंटरलिंक है, बात वही है। अच्छपित्त, छोटा सा पॉइंट है अच्छपित्त। आमाशय में आहार का पाचन होकर सर्वप्रथम मधुर रस की उत्पत्ति होती है, ठीक है, ओके। इसके पश्चात आहार आमाशय में आगे बढ़ते हुए पक्वाशय प्राप्त होकर विदग्ध होता है, विदग्ध अवस्था को प्राप्त हो जाता है। यहाँ उद्भुत अम्ल रस की अधिकता से मूलभूत स्वच्छ पित्त की उत्पत्ति होती है। ये बोल रहा है जब अपन ने अवस्था पाक किया था तो पहले मधुर, मधुर के बाद में थी अम्ल अवस्था, तो ये अम्ल अवस्था की बात कर रहा है। पक्वावस्था को प्राप्त होकर विग्ध अवस्था को प्राप्त हो जाता है। यहाँ उद्भूत अम्ल रस की अधिकता से मूलभूत स्वच्छ, क्योंकि पित्त अवस्था में पित्त की वृद्धि होती है, अम्ल अवस्था में पित्त की वृद्धि होती है, जो उस समय जो पित्त बनता है ना उसको अच्छ पित्त बोलते हैं। ये इसका कॉन्सेप्ट है, ठीक है। चैप्टर क्लियर हुआ। क्वेश्चन किस तरीके से आएगा आपको देखिए, यहाँ पे कंफ्यूजन हुआ होगा, मैं बता देता हूँ आपको। निष्ठा पाक, सूक्ष्म पाक मैं आपको बताता हूँ। पहले भोजन ग्रहण किया, ओके, आमाशय में गया, जाठराग्नि क्रिया हुई, अवस्था पाक हुआ, मतलब स्थूल पाक हुआ। जाठराग्नि क्रिया होने के बाद में जो रस बनता है उस पर दो क्रिया होती हैं, भूताग्नि से पाचन और धातु अग्नि से पाचन। भूताग्नि से पाचन होने पर कि जो भी मतलब कौन सा भाई अलग अलग, क्योंकि अपन पंच महाभूतिक द्रव्य भोजन ग्रहण करते हैं, उसको अलग अलग महाभूतों में तोड़ना, तो ये भूताग्नि क्रिया हो गई, क्योंकि भूताग्नि 5 होती हैं। फिर होती है धातु अग्नि। अब भूताग्नि से क्रिया होने के बाद में धातुओं का निर्माण होता है, धातु अग्नि वो क्रिया करती है। धातु अग्नि से जैसे रस का निर्माण किया, मेद का निर्माण किया, अस्थि का निर्माण किया, मज्जा का निर्माण किया, शुक्र का निर्माण किया, ये इनका मतलब सूक्ष्म पाक करती हैं ताकि उसका निर्माण हो सके, उस लेवल पे जाके जो शरीर अवशोषण कर सके, ये बातें होती हैं। ठीक है, इस तरीके से चैप्टर क्लियर हुआ है। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, मधुर अवस्था पाक, अम्ल अवस्था, कटु अवस्था पाक। वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो को शेयर करना अपने कॉलेज अपने दोस्तों के साथ। Thank you.